लेकिन पकड़ लो वो कम ज़्यादा भी होगा, कोट डाल सकते हैं, पोएट्री डाल सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा कम ज़्यादा भी होगा, लेकिन आपकी ये समझ अगर उसको दिख गई। Welcome to AVKS. हर बंदा प्रिपरेशन के एकदम अग्रिम स्तर पर है जो सीरियस है, और पेपर वन जो है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा होगा। ऐसा हो रहा होगा शायद कि करंट अफेयर्स का भी कुछ पड़ा है, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन का बम्बार्डिंग हो रहा है, कुछ चीज़ें फिर याद नहीं रहती है, then you feel कि अरे यार मेरा सच में हुआ है कि नहीं, है ना, तो सेल्फ डाउट खड़ा हो रहा है। इन सारी फेजेस से बहुत सारे विद्यार्थी, बहुत सारे स्टूडेंट्स राइट नाउ जो CAPF के लिए बहुत सीरियस है वो गुजर रहे हैं। जुलाई मंथ बस एक ही मंथ है बोलने के लिए, उसके बाद तो एग्ज़ाम ही है, वो दो चार दिन उसके बाद की तो हम काउंट नहीं करते हैं। तो एक अलग सा एक तनाव और प्रेशर भी आता है। खैर उसके बारे में हम लोग एक सेपरेट वीडियो में बात करने वाले हैं कि how to deal with the last month, right. इस स्पेसिफिक वीडियो में हम एक स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं जिसके रिगार्डिंग हम ऑलरेडी बहुत बात कर चुके हैं, लेकिन जैसे कि अभी उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जिन लोगों ने ऑलरेडी जो बोला है अब तक वो फॉलो किया होगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। तो जिस तरह से एसे राइटिंग की प्रैक्टिस की शुरुआत करनी है वो उन्होंने की, फिर धीरे धीरे वो एक एक टॉपिक लेके लिखने लगे, फिर स्टैटिक टॉपिक लेके लिखने लगे, फिर धीरे धीरे यूपीएससी के टॉपिक लिए, फिर उसमें किस तरह का डाइवर्सिटी आना चाहिए उसके बारे में भी हमने बात किया है कि भाई कैसे ऐसे में हमको अच्छा स्कोर करना है। <clears throat> लेकिन अब क्या होता है कि बहुत बार फिर students they keep on writing the stuff, but और फिर टेस्ट सीरीज भी आप लोगों ने ज्वाइन किया होगा, अगर वो नहीं किया है तो ये सारे वीडियोस देखे भी कुछ होने नहीं वाला है, क्योंकि ये सारे वीडियोस बस आपको उस वक्त थोड़ा सा एक ये देते हैं कि हाँ ओके ये मुझे समझ में आ गया, बट उस पर जब कार्रवाई करेंगे तभी उसका फायदा होगा और वो एवेल्यूएशन होके आना चाहिए। ठीक है, एवीएस का भी अपना AVKS का प्रतिभा टेस्ट सीरीज है, मैं आपको अभी भी रिकमेंड करता हूँ कि join that full full length test जो है वो ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। अगर आप एटलीस्ट फुल लेंथ भी सॉल्व करते हो still it can make a lot of difference, right. तो <clears throat> बोलने का मतलब बस ये है कि अभी ऐसे लिख रहा हूँ मैं, फिर मैं टेस्ट सीरीज भी शायद ज्वाइन कर लिया हूँ AVKS या और कहीं भी शायद, अब मैं लिख रहा हूँ, लेकिन सर जो वो मार्क्स दे रहे हैं वो पाँच छः के आसपास ही आ रहे हैं। और सर और एक दिक्कत मुझे बच्चे हमेशा बताते हैं कि सर सोचते तो बहुत है, मतलब बहुत सारी चीज़ें आपने बता के रखी है कि ये ऐड करना है, वो ऐड करना है, ये आना चाहिए, वो आना चाहिए, लेकिन जब एक्चुअली ऐसे लिखने लगते हैं ना, स्पेशली जब टाइम का कंस्ट्रेंट, मतलब भाई अठारह मिनट में उसको ख़त्म करना है, बीस मिनट में उसको ख़त्म करना है, तब वो जो सारी डाइवर्सिटी एक्सपेक्टेड थी वो नहीं आती है।
और फिर एक जनरलाइज्ड ऐसे आ जाता है, जनरलाइज्ड कंटेंट दिखता है, और फिर ऑब्वियसली उसको फिर जनरलाइज्ड एवरेज मार्क्स ही मिलेंगे, चार पाँच छः, उससे ज़्यादा तो मार्क्स मिलेंगे नहीं। छः भी मैंने लिख दिया बहुत, कभी कभी उतने भी नहीं मिलते हैं, है ना। और फिर हम लोगों को ये लगने लग, लगने लगता है कि बॉस <clears throat> ऐसा होने वाला होगा तो क्या टैली आएगा। हम लोग यहाँ 90 प्लस 100 प्लस का बात कर रहे हैं, यहाँ हम लोगों का 70 80 भी आएगा कि नहीं। अगर ऐसे को हमको चार और पाँच मार्क मिलने वाले हैं, मतलब वन फोर्थ मार्क मिलने वाले हैं, तो कैसे चीज़ें वर्कआउट होंगी। इसीलिए फिर थोड़ा सा कुछ एक अप्रोच जो ऑलरेडी ऐसे लिख रहे हैं, already they are trying very hard, और थोड़ा कैसे हम उसमें एक एड ऑन कर सकते हैं, वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, थोड़ा पॉलिशिंग कर सकते हैं, जिससे हमारा थोड़ा सा और मार्क्स बढ़े। Now this is ideal actually, but this can be achieved. There are students जिनको सारे के सारे ऐसे में बारह नहीं मिले होंगे, लेकिन एक हाथ में तो मिल ही जाते हैं, कुछ कुछ को तो दो में भी मिलते हैं, है ना। शायद पकड़ लो किसी में दस, किसी में ग्यारह, किसी में बारह, लेकिन हमारी वो रेंज है जिस रेंज तक हमको पहुंचना है। ये जो बारह मार्क्स लिख दिया है, ये मतलब एकदम ही लगेगा कि सर ये मतलब अभी नहीं, मतलब आप बोल कुछ रहे हो, हम लिख रहे हैं, लेकिन छः सात आठ से तो आगे जाते नहीं, बहुत अच्छा लिखा है तो आठ मार्क दे रहे हैं तो। लेकिन ये जो रेंज है, इस रेंज के आसपास हम जा सकते हैं, ठीक है, इस रेंज के आसपास हम लोग जा सकते हैं, इट इज़ एब्सोल्युटली पॉसिबल. अभी ऑलरेडी कुछ चीज़ें बता चुका हूँ, उनका थोड़ा रिवाइज करते हैं और क्या कर सकते हैं उसके बारे में देखते हैं। पकड़ लीजिए हम लोग ऑलरेडी उन स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहे हैं जो यहाँ तक आ रुके हैं, जो इसके पीछे हैं अभी, उन लोगों को तो फिर आपको पता है कि और ज़्यादा प्रैक्टिस, पढ़ना और वो सारी चीज़ें हैं। जो यहाँ तक आ गया है वो बंदा सबसे पहले क्या चीज़ करे, मतलब क्या क्या और डालना है उसमें मसाले, वो तो बाद में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले रेसिपी के बारे में बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि टॉपिक जो आया है उसको ठीक से इंटरप्रेट करना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी। अभी देखिए, एक टॉपिक मैंने बैच में लिखने के लिए दिया था, तो ऊपर ऊपर ही लगता है कि अरे ये इंडिया के अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में हमको लिखना है कि सर बहुत ज़्यादा इशू है, डेमोग्राफिक डिविडेंड इतना है, और फिर उस हिसाब से जो देखा जाए तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो बहुत बड़ी समस्या है। एकदम सही, एकदम सही इंटरप्रेट किया है, लेकिन क्या ये उसी हद तक सीमित है? मतलब जब क्राइसिस ये वर्ड आता है जब क्राइसिस ये वर्ड आता है तो क्या आपको सच में लगता है कि सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट इतना लिख के काफी हो जाएगा? क्या हम लोगों को क्राइसिस इस वर्ड का इंटेंसिटी समझने की जरूरत नहीं है? हम कभी बोलते भाई क्राइसिस हो गया, क्राइसिस का मतलब क्या होता है? पूरा मतलब बैंड बज गया, डूब गया, इस हालत तक चला गया कि अभी रिकवर करना शायद पॉसिबल होगा लेकिन बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो हमको अपने ऐसे में स्टार्टिंग में ये क्राइसिस के बोल रहा है सॉल्व करना है, सॉल्व करना है, इसका दूसरा मतलब क्या है? क्राइसिस है, सॉल्व तो करना है या सॉल्व करने की कोशिश जारी है, लेकिन जॉब का तो पहले आपको अपने ऐसे में सिर्फ ये लिख के कैसे चलेगा कि सर अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या बहुत ज़्यादा है। अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या तो हर देश में है, हर समय में है, तो फिर क्राइसिस कैसे है, ये सोचना आपका काम है। लेकिन मुझे बस बोलना यह है कि सबसे पहली चीज, सबसे पहला कदम एक अच्छा ऐसे लिखने में कौन सा है कि मुझे वो टॉपिक समझ में आना। उस टॉपिक के आंखों में आंखें डाल के ज़रा दस सेकंड देखो क्या आप बोलना चाह रहा है, एक एक वर्ड को सर्कल करके एक एक वर्ड से बात करो। तू तू यहाँ क्यों है, क्या कहना चाह रहे हो? फॉर एग्जाम्पल सॉल्विंग इंडियाज, हाँ तो अभी CAPF का एग्जाम इंडिया में हो रहा है तो इंडिया के बारे में पूछा है तो इंडिया के बारे में लिखेंगे। तो हमको लगता है ये इंडिया के बारे में लिखना है मतलब बांग्लादेश, पाकिस्तान और अमेरिका के बारे में नहीं लिखना है, इंडिया के बारे में लिखना है। ये बहुत ही इमैच्योर्ड इंटरप्रिटेशन है, गलत नहीं है लेकिन इमैच्योर्ड है। अभी इंडिया मतलब क्या? इंडिया मतलब इतने सारे स्टेट्स, इंडिया मतलब उस स्टेट्स में रहने वाले मेल और फीमेल। इंडिया मतलब जब हम लिखते को आप सोचो India solving India job crisis ना, तो लिखने वाला बंदा सोचता है कि हाँ हाँ आ, मैं मैं बेसिकली आज का यूथ मैं, और वो भी अर्बन यूथ मोस्टली, हम्म, उसके जो जॉब के प्रॉब्लम्स है कि भाई वो ग्रेजुएट हो चुका है, पोस्ट ग्रेजुएट हो चुका है, लेकिन उसको जॉब नहीं मिल रहा है, या फिर जो मिल रहा है वो बहुत ही कम सैलरी वाला है और वो स्टेबल नहीं है, या आपके आंखों के सामने आता है और आप उसी चीज़ को लेके उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ते हो। लेकिन आप सबको साथ में लेके नहीं चलते हैं। सबको साथ में लेके चलना मतलब अरे भाई इंडिया डाइवर्सिटी, इंडिया का दूसरा नाम ही डाइवर्सिटी है, तो वहां आपको क्या कवर करना पड़ेगा कि यार फीमेल कैंडिडेट्स को भी तो जॉब चाहिए, उनके बारे में कौन सोचेगा? अच्छा फिर रूरल वर्सेस अर्बन, उनके बारे में कौन सोचेगा? रूरल के अपने अलग प्रॉब्लम होंगे, रूरल का जो यूथ होगा उसके अलग होंगे, अर्बन के अलग होंगे। अच्छा उसके बाद जो दिव्यांग पॉपुलेशन है उनके बारे में कौन सोचेगा? जो ट्राइबल है वो भी तो इस इंडिया में आते हैं ना। तो ऐसे कितने सारे अलग अलग सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी जो है उनके बारे में हमको सोचना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी, तब जाके हमने किस चीज को कवर किया। अब देखो फीमेल में भी रूरल अर्बन, मेल में भी रूरल अर्बन।
है ना। नॉर्थ ईस्ट का अपना अलग इशू है, हाँ? माइग्रेशन वाली चीज को कवर कर सकते हैं, इनफॉर्मल सेक्टर है, फॉर्मल सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है। जॉब के बारे में बात करना है तो मैन्युफैक्चरिंग वाले जॉब्स के भी बारे में बात करना पड़ेगा, सर्विस सेक्टर वाले जॉब्स के बारे में बात करना पड़ेगा, फार्मिंग में भी जॉब्स है। जॉब्स मतलब जाके काम करता है ना, वेज लेबरर है, शायद उसको जॉब ऐसा जॉब नहीं बोल सकते, and they are not talking about the farming jobs as such, लेकिन एटलीस्ट मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर के बारे में बात करना पड़ेगा। फिर कुछ एग्जांपल्स देने पड़ेंगे, भाई सर्विस सेक्टर में क्या क्या आता है, चलो टूरिज्म आता है, एजुकेशन आता है, तो क्या सिनारियो है, we have to talk about it. अब आप बोलोगे सर इतना सब कहाँ से लिखेंगे? अबे इतना सब शायद नहीं लिख सकते हो, लेकिन इतना सब दिमाग में आया क्या, उस चीज को एटलीस्ट टच किया क्या? जब मैं इस तरह के का डाइवर्सिटी अपने एसे में दिखाता हूं तब एग्जामिनर को लगता है कि इसको समझ में आ गया है ओवरऑल जॉब क्राइसिस, क्योंकि ये बंदा सिर्फ अर्बन यूथ के एंगल से अनएम्प्लॉयमेंट इतना है ऐसे नहीं लिख रहे हैं। तो सबसे पहला काम क्या है, बाकी मसाले क्या ऐड करना है आपको पता है। सबसे पहला काम है टॉपिक को सही से इंटरप्रेट करना। सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन में लिखना कि भाई क्या हालत है, फॉर एग्जाम्पल कैसे वो क्राइसिस है, शायद बॉडी के फर्स्ट पैराग्राफ तक आप ये एक्सप्लेन करोगे कि कैसे वो क्राइसिस है और क्राइसिस क्यों है, तो फिर आप एक एक पैराग्राफ में थोड़ा सा, फिर एक दो पैराग्राफ में ये हो गया, फिर इसको लेकिन और यहाँ क्या है, सॉल्विंग के ऊपर ज्यादा फोकस देना है, तो आपको कंक्लूजन के पहले के दो पैराग्राफ सॉल्विंग के ऊपर ही लिखना है, फिर गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स, फिर वो बाकी सारी चीजें जो आप मतलब आपको लगता है। फॉर एग्जाम्पल आप जब लिख रहे हो कि कहाँ कहाँ प्रॉब्लम है, तो वो प्रॉब्लम लिखते वक्त आपको सडनली कोई सिनेमा याद आ जाएगा, आपको किसी देश का एग्जाम्पल याद आ जाएगा कि उस देश में भी ये प्रॉब्लम था, उन्होंने ऐसे ऐसे किया, उसको मेंशन करो। फिर सॉल्यूशंस में गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स को मेंशन करो, और सॉल्यूशंस किसी स्टेट ने, किसी गांव ने, किसी शहर ने, किसी रीजन ने, किसी कम्युनिटी ने इंप्लीमेंट किया होगा, उसको लिखो। एनजीओज का नाम लिखो, कोई इंटरनेशनल एनजीओ या कोई यूनाइटेड नेशंस का ऑर्गेनाइजेशन इंडिया के साथ कुछ कर रहा है क्या, उसके लिए उसको मेंशन करो। फिर कंक्लूजन आता है। एंटरप्रेन्योरशिप, जॉब क्राइसिस सॉल्व करने के लिए एंटरप्रेन्योरशिप सॉल्यूशन हो सकता है क्या? अब ये सारे पॉइंट्स आपको पता है, मुझे बस क्या बोलना है कि एक एक वर्ड को उठा के, अच्छा सॉल्विंग ना, मतलब इस पे दो पैराग्राफ लिखने ही पड़ेंगे क्योंकि हमको सॉल्व करना है, और मेरा इस ए से जब मैं आगे आगे बढ़ूंगा तो सिर्फ कितना प्रॉब्लम है उसको कैपिटलाइज करके नहीं लिखना है, उसको सॉल्व करने के लिए क्या कर रहा है और क्या किया जाना चाहिए, वो क्या किया जाना चाहिए वो बेस्ड ऑन क्या है, डेमोग्राफिक डिविडेंड का क्या इशू है। तो मैं मानता हूं 300 वर्ड्स में क्या क्या लिखेंगे, बहुत मर्यादा है, लेकिन एटलीस्ट आपका सोचने का नजरिया इस तरह से डेवलप हो रहा है क्या? अगर होगा तो फिर चीजें बदलेंगी, तब आपको बेहतर मार्क्स मिलने की संभावना बढ़ेगी।
मैं बस यही कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। So this is the most important thing that you have to do to achieve this range. उसके बाद फिर बाकी और एक इंपॉर्टेंट चीज जो है वो कौन सी है, ये एक चीज इंपॉर्टेंट है। उसके बाद और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो है, जैसे कि ये हमने कर लिया, वो ये है कि एक फ्लो मेंटेन होना चाहिए। देखिए मैं उन चीज़ों के बारे में बात नहीं करने वाला हूँ कि भाई ओके और क्या-क्या उसमें डालना है, वो आपको मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी कि भाई आपको जो है अभी जो जो चीज़ें सारी मैंने बताई है ना, कि कुछ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड होगा वो भी ऐड करो, कॉन्स्टिट्यूशन का कुछ आर्टिकल उसके साथ रिलेट हो रहा है, कोई केस है, कोई जजमेंट है, कोई एक्ट है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाया है, <clears throat> कोई केस स्टडी है किसी गांव का, छोटा सा रनिंग रेफरेंस दो दो लाइन में आप लिख रहे हो कि यहाँ उन्होंने ऐसे ऐसे किया, कोई इंस्टीट्यूशन है जो उसके लिए एस्टेब्लिश हुआ, कोई कमिटी है, कुछ ये सब एनजीओ, ये सब ये सब आपको पता है। अब अपने हिसाब से उसको लेके आओ। जो आपने PAPER 1 में पढ़ा है वो कहाँ काम आएगा, यही तो काम आएगा, ठीक है, वो आपको पता है। बस आज दो ही चीज़ों के बारे में मुझे बात करनी है। एक टॉपिक आने के बाद उसके एक एक वर्ड के आंखों में आंख मिला के देखना और बोलना अच्छा okay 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 okay, India आ गया ना, इंडिया मतलब इंडिया मतलब इंडिया, और वो इंडिया किसी भी टॉपिक में लागू होगा। और ये सबसे बड़ा फायदा आपको तब होगा जब आपको टॉपिक के बारे में ज़्यादा पता नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, टॉपिक के बारे में ज़्यादा पता नहीं लेकिन टॉपिक में इंडिया है ना, तो वो जो जितना मुझे पता है वो हर एक सेक्शन को कैसे उसका डिफरेंट इंपैक्ट होगा वो भी आप लिख दोगे तो भी आपको मार्क्स देंगे, वो उनको देना ही पड़ेगा क्योंकि आपने वर्ड को पकड़ के लिखा है, ठीक है। दूसरा क्या है, फ्लो। ये ब्रेनस्टॉर्मिंग आपने कर लिया, उसके बाद ये डिसाइड करना कि ओके सबसे पहले मैं क्या करूंगा, अभी जॉब क्राइसिस जो है वो कैसा है और कितना उसका इंटेंसिटी है। अनएम्प्लॉयमेंट तो है लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट यहाँ तक वो सीमित नहीं है। अनएम्प्लॉयमेंट होने की वजह से डेमोग्राफिक डिविडेंड इतना ज़्यादा और अनएम्प्लॉयमेंट उतनी ज़्यादा होने की वजह से क्या-क्या होने की संभावना है, उसके कुछ-कुछ एग्जाम्पल्स धीरे-धीरे दिख रहे हैं कि ड्रग, ड्रग एडिक्ट हो रहा है, सिर्फ ऑनलाइन गेम्स में एडिक्ट हो रहे हैं, या स्क्रीन देखते जा रहे हैं, या फिर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ भी धीरे-धीरे बढ़ रही है। ये जो धीरे, तो दैट इज क्राइसिस ना, अनस्टेबिलिटी आ रही है, दैट इज क्राइसिस, और वो अभी आ गया है। और फिर वो उसको, उसको फिर कैसे आप लिखोगे, फिर देखो रूरल में क्या है, अर्बन में क्या है, इस तरह से। फिर सॉल्विंग, उसमें भी रूरल का क्या है, अर्बन का क्या है, मेल का क्या है, फीमेल के और अलग प्रॉब्लम्स क्या है, उसके लिए क्या कर रहे हैं, कुछ नया स्कीम कैसे लाया, इस तरह से। तो आपका जो फ्लो होगा तो उसमें सबसे पहले इशू के बारे में लिख के उसके बाद सॉल्विंग के बारे में लिखना मोटा मोटा। इसमें भी रूरल वर्सेस अर्बन के बारे में लिखना, यहाँ भी रूरल वर्सेस अर्बन के बारे में, मतलब सॉल्व करें ना आप, तो इनके भी प्रॉब्लम सॉल्व करें, इनके भी प्रॉब्लम सॉल्व करें, मेल के भी सॉल्व करें, फीमेल के भी सॉल्व कर रहे हैं। एक आध इशू यहाँ छूट गया तो यहाँ लिखो, कोई बात नहीं है, दिव्यांग के लिए क्या कर रहे हैं, ट्राइबल के लिए क्या कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं तो कवर होना चाहिए। और ये होने के बाद फिर आगे आपका कंक्लूजन।
जिसमें आप ऑब्वियसली ऑप्टिमिस्टिक है और थोड़ा जो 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 आपने कुछ सॉल्यूशंस बताए उनका इम्पैक्ट होने के बाद कैसा सिनेरियो दिखेगा, या फिर हम कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के लिए कटिबद्ध है, इन सारी चीज़ों के बारे में आप बात करोगे। Okay, this is how things are. तो इस तरह से अगर आपका ऐसे आएगा और थोड़ा कंटेंट इधर उधर भी हो गया, फिर थोड़ा कुछ मसाला कम ज़्यादा भी हो गया, तो भी तेरा गुड चांसेस, क्योंकि वो आपकी अंडरस्टैंडिंग देखता है कि बॉस इसको समझ में आ गया हमको क्या बोलना है, इसको प्रॉब्लम समझ में है, उसके पास हाँ, कुछ डेटा भी डालना है ऑब्वियसली, सबसे इंपॉर्टेंट मसाला तो डेटा ही है, सर्वे का रिपोर्ट है, है ना, कुछ और डेटा है जो आपके पास है, अलग-अलग कमिटीज ने बनाया हो कुछ रिपोर्ट डेटा जो भी है, लेकिन पकड़ लो वो कम ज़्यादा भी होगा, कोट डाल सकते हैं, पोएट्री डाल सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा कम ज़्यादा भी होगा, लेकिन आपकी ये समझ अगर उसको दिख गई, होता क्या है पता है क्या, वो ऐसे पढ़ने लगता है, उसमें जो मसाला आपने डाला है वो तो वो देखता ही है, लेकिन वो आपकी एक समझ देखता है, उसको समझ में आ गया ना कि ये, ये बंदा वेल रेड है और इसकी समझ अच्छी है, ये डाइवर्सिटी को कवर कर रहा है, कवर करने की कोशिश कर रहा है, तो वो ऑलरेडी डिसाइड कर देता है कि अच्छा ये सिक्स प्लस में नहीं है, ये एट प्लस में है। उसने ऑलरेडी डिसाइड कर लिया एट प्लस में है या नाइन प्लस में या टेन प्लस में है, फिर वो आपकी बा-, बाकी दो तीन चीज़ें कुछ देखेगा, अरे इतना इसने ये एक्ट लिखा है, इसने ये जजमेंट लिखा है, तो इसको प्लस वन, तो फिर आप ऑलरेडी एट प्लस में हो तो नौ आ गए, दस आ गए, है ना, ऑलरेडी टेन प्लस में हो तो ग्यारह आ गए, बारह आ गए, लेकिन उस कैटेगरी में पहले जाना है, छह से पहले आठ प्लस के कैटेगरी में जाना है, फिर दस प्लस के कैटेगरी, फिर यहां आप अपने आप पहुंच जाओगे। लेकिन ये आठ प्लस के कैटेगरी में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो बोला है इसी वीडियो को फिर से दोबारा देखो और समझो क्या बताने की कोशिश करो, ठीक है। All the very best. Similar video argument writing के लिए और रिपोर्ट राइटिंग के लिए लेके आऊंगा। <clears throat> Follow them properly and do your best. Okay, thank you.